Do you know, do you know one become a member of a family, मतलब एक जो, अ, मेंबर बनता है फैमिली का वो किस तरीके से बनता है? बाय बीइंग बॉर्न, या तो वो उस फैमिली में उसने जन्म लिया हो, या फिर बाय गेटिंग मैरिज, या फिर शादी करने पर, एंड दैट, अ, और थ्रू एडॉप्शन, या फिर अडॉप्ट किया हो, ठीक है, तब वो फैमिली का एक मेंबर कहलाता है, सदस्य कहलाता है, ठीक है। इसके बाद में क्या है, विशूज़ फैमिली। विशूज़ फैमिली के बारे में हम पढ़ते हैं। विशूज़ फैमिली क्या कहती है इसमें, Vishu's mother took him to her parents house in Lucknow. तो विशु की जो मदर हैं वो उसको कहाँ लेके जाती हैं, अपने, अपने मम्मी पापा के घर लेके जाती हैं लखनऊ में, ठीक है, सम, in summer vacation, summer vacation जब छुट्टियाँ पड़ जाती हैं। She promise to take him to all those place, वो प्रॉमिस करती हैं उसको ले जाने के लिए उन सभी जगहों पर विच शी हैड लव, जिन पे had love as a child, मतलब जब वो जब छोटी सी थी तो वो उन जगहों को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, तो वो प्रॉमिस करती हैं अपने बच्चे से कि वो उस जगह पर उनको लेके जाएँगी, ठीक है। तो Vishu's father could not go with them, लेकिन जो विशु के जो फादर हैं वो नहीं जा सके उनके साथ में, क्योंकि ही इज़ अ सोल्जर, क्योंकि वो क्या है, सोल्जर हैं इन द इंडियन आर्मी, ठीक है। He had, he had to attend a training programme in Hyderabad, क्योंकि उनको क्या करना था, वहाँ पे अटेंड करना था, हैदराबाद में ट्रेनिंग प्रो-, प्रोग्राम था, ठीक है। उसके बाद में क्या है, Vishu's grandparents Mrs and Mister Ajay Sharma are wonderful people. जो विशूज़ की जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं Mrs and Mister Ajay Sharma, वो काफ़ी वंडरफुल पीपल हैं, ठीक है। बिफोर मैरिज, शादी से पहले Vishu's mother name was Manmeet Sharma. शादी से पहले जो विशु की जो मदर का नेम था उनका क्या नाम था, मनमीत शर्मा। आफ्टर मैरिज, शादी के बाद में she is known as Manmeet Singh, लेकिन शादी के बाद में उनको किस नाम से जाने जा-, जाने जाने लगा, मनमीत सिंह के नाम से, Manmeet Singh. Okay, Singh is the surname of Vishu father. जो आपका जो स-, अ, सिंह है वो क्या है, आपका सरनेम है विशु के फादर का। मतलब जो विशु के जो फादर हैं वो अपने पीछे सिंह लगाते हैं, तो इसलिए उनकी मदर भी क्या लगाती हैं, अ, <clears throat> सिंह लगाती हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या है, Vishu love his grandparents very much. जो विशु है वो बहुत ज़्यादा प्यार करता है लव, अ, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से। His grandmother run a training centre, उनकी जो ग्रैंड मदर हैं वो क्या रन करती हैं, ट्रेनिंग सेंटर रन करती हैं to teach embroidery to women from nearby slum, ठीक है। इसके बाद में क्या है, she sells, she sells their goods to a handicraft centre. वो क्या सेल करती हैं, मतलब क्या बेचती हैं वो, उनके जो सामान होते हैं उनको वो हैंडीक्राफ्ट सेंटर में बेच देती हैं, जिससे कि उनको क्या हेल्प होती है, उनको अर्निंग हो जाती है। जो गरीब, जो वहाँ पे जो वुमेन थी, जो औरतें थी, उनको हेल्प हो जाती है, ठीक है। This help them to earn money, जो कि ये किसमें हेल्प करती है, पैसे कमाने में उनकी हेल्प करती है, ठीक है। तो Vishu's grandfather teaches yoga in the park in the morning and the evening. और जो विशु के जो ग्रैंडफादर हैं वो क्या टीचेस करते हैं, वो क्या सिखाते हैं, वो योगा सिखाते हैं पार्क में मॉर्निंग में और इवनिंग में, ठीक है। ही गाइड्स द पीपल, वो गाइड करते हैं पीपल को कि वो करेक्ट ईटिंग हैबिट्स को फॉलो करें, किसके लिए, हेल्दी लाइफ जीने के लिए, ठीक है। तो क्या है, he guides the people to follow correct eating habits for healthy life. Okay, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। उसके बाद में Vishu's mother completed her schooling and college from Lucknow. जो विशु की जो मदर हैं उन्होंने कहाँ से कंप्लीट किया है अपना, उन्होंने कंप्लीट किया अपनी स्कूलिंग और college from Lucknow. She is a trained Manipuri dancer. वो क्या है, एक ट्रेंड मणिपुरी डांसर भी हैं वो, ठीक है। Now she teaches Manipuri dance to children in Jaipur. और अभी वो क्या करती हैं, वो सिखाती हैं मणिपुरी डांस बच्चों को, कहाँ पर, जयपुर में। वो जयपुर में अभी भी वो क्या करती हैं, वो टीच करती हैं, बच्चों को सिखाती हैं, वो मणिपुरी डांस सिखाती हैं, ठीक है। Vishu's grandparents told him that Manmeet his mother was naughty. मतलब जो विशु के जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो उसको बताते हैं कि उनकी जो मदर थी वो काफ़ी नॉटी थी, वो शरारती बच्ची थी एक तरीके से, ठीक है ना। She loves to climb on jamun. उनको मतलब उसकी जो मदर थी उसको काफ़ी पसंद था उस पर जो जामुन पर चढ़ना, क्लाइंब मीन्स चढ़ना, जामुन पर चढ़ना बहुत ही ज़्यादा पसंद था। जो जामुन का जो ट्री था, पेड़ था, उस पर चढ़ना अच्छा लगता था। And pluck raw jamun to eat with salt. और वो क्या करती थी, वो जो कच्चे जामुन होते थे उनको वो तोड़ती थी और ये साल्ट के साथ में उनको खाती थी, ठीक है। Every morning Vishu's grandmother wash the veranda. Every morning क्या करती थी, जो विशु की जो ग्रैंड मदर थी वो वॉश करती थी बरांडा को with broom and then make beautiful design. और वो क्या बनाती हैं फिर, वो एक ब्यूटीफुल, एक सुंदर सा डिज़ाइन बनाती हैं रंगोली का ऑन the wet floor. जो गीला सा जो फ्लोर होता है उस पर वो एक सुंदर सा एक डिज़ाइन बनाती है रंगोली का, ठीक है। विशु आल्सो लर्न, विशु ने भी सीखा to make rangoli from his grandmother, अपनी ग्रैंड मदर से रंगोली बनाना सीखा उसने, ठीक है। तो क्वेश्चन आएगा कि विशु ने अपनी ग्रैंड मदर से क्या सीखा, तो रंगोली बनाना सीखा। Okay, do you know Rangoli is the art of making beautiful design. तो रंगोली क्या है? एक आपकी आर्ट है, एक कला है। क्या बनाना? ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनाने की एक कला होती है ये rangoli. On the floor, floor पर। और ये किससे बनाई जाती है आपकी रंगोली? कलर से बनाई जाती है, फ्लावर से बनाई जाती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। इसमें एसेट्रा दे रखा है ना, तो इसका मतलब और भी हो सकती हैं, कलर्स, फ्लावर्स, और भी बहुत से दालों से बनाते हैं, दाल का यूज़ करते हैं, कुछ चावल का यूज़ करते हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से आप रंगोली बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद में क्या है, Vishu learn many things in Lucknow. Vishu ने बहुत सा मतलब काफ़ी सारी चीज़ें सीखी लखनऊ में। Vishu and his parents always had their meal on the dining table. जो विशु और उसके जो पेरेंट्स हैं वो हमेशा क्या खा, हैड ऑलवेज देयर मील्स, वो हमेशा डाइनिंग टेबल पर ही बैठकर खाना खाते हैं। लेकिन but his grandparents sit on mats, लेकिन उनके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो कहाँ पर बैठते हैं? वो चटाई पर बैठते हैं, मैट पर बैठते हैं। And eat their food in the kitchen, और कहाँ पर खाना खाते हैं? वो किचन में खाते हैं, ठीक है। His grandfather says that, उनके ग्रैंड फादर कहते हैं sitting cross legged while eating, मतलब हम जब खाना खाते वक्त में अगर हम पैरों को क्रॉस लेग्ड करके जब हम आलती पालती लगा कर खाना खाते हैं तो ये गुड होता है फॉर द डाइजेशन, ये डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, ठीक है। Once the meal is over everyone put the dirty dishes near the water tap, okay. उसके बाद में his grandfather roll the mat, और उसके बाद में क्या है, उसके जो ग्रैंड फादर है वो रोल करते हैं मैट्स को and keeps them on the shelf in the kitchen, और वो सेल्फ पे रख देते हैं, जो आपकी जो किचन में जो सेल्फ बनी होती है ना उसके ऊपर वो उसे रख देते हैं मैट को, ओके। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आप सभी को। इसके बाद में क्या है, Vishu learn yoga from his grandfather. जो विशु है वो क्या सीखा उन्होंने? योगा सीखा अपने ग्रैंडफादर से। He also learn to sew button on his shirt, और अपने वो बटन पे वो जो जो शर्ट थी उस पर बटन लगाना भी उन्होंने उसने सीखा, ठीक है। उसके बाद में क्या है, अब अब तक तो वो अपनी कहाँ पे था, अपनी जो मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स थे वहाँ पर गया था। अब वो फादर जो पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स हैं अब वो वहाँ पर जाता है, ठीक है। तो इसके बाद में क्या है, Vishu love to visit his father parents. अब उसको अपने जो फादर के जो पेरेंट्स हैं वहाँ पर जाना भी उसको अच्छा लगता है, ठीक है। His paternal grandparents live in Kapurthala. उसके जो आ, उसके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो कहाँ पर रहते हैं, वो कपूरथला में रहते हैं। जो पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो कपूरथला में रहते हैं, ठीक है। जो मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स थे वो लखनऊ में रहते थे और जो पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो आपके कपूरथला में रहते हैं। समझ में आ गया। विशु's फादर टू ब्रदर, जो विशु के जो फादर हैं वो दो भाई हैं and their family also live with them, और उनकी फैमिली भी उनके साथ में ही रहती है, ठीक है। It is fun to live in joint family. Vishu loves to play with his cousins. जो विशु है उसको बहुत अच्छा लगता है वो उनको उस अपने कज़न के साथ में खेलना, ठीक है। तो they also They all speak Punjabi, वे सभी क्या बोलते हैं? पंजाबी बोलते हैं। तो every morning the whole family perform havan together. जो एवरी मॉर्निंग क्या करते हैं, प्रत्येक सुबह जो पूरी फैमिली है वो परफॉर्म करती है, मतलब वो हवन करते हैं इकट्ठे होकर, ठीक है, हवन पूजा करते हैं। Then they have their breakfast, उस देन तब वो क्या करते हैं, उसके बाद वो ब्रेकफास्ट करते हैं and go to school and work, वो अपने काम काज में लग जाते हैं, कुछ जो स्कूल चले जाते हैं और अपने काम में लग जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में क्या है, इसके बाद में आपका Vishu's grandparents take the children to meet his father sister. तो जो विशु के जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो बच्चों को कहाँ पर लेके जाते हैं, जो फादर की जो सिस्टर होती है वहाँ पर उनको मिलाने के लिए लेके जाते हैं। She lives in village Raja Kalan, तो वो कहाँ पे रहती है, वो राजा कलन में रहती है, ठीक है। Everyone enjoy a visit to her home, they ate under the shade of the tree. वो कहाँ पर खाते हैं, वो जो छाया होती है ना, पेड़ की छाया, उसमें वहाँ पर बैठ के उसमें बैठ जाते हैं, तब खाते हैं, ठीक है। His uncle took the children for a ride on the tractor. उसके जो अंकल हैं वो बच्चों को ले जाते हैं, कहाँ पर राइड कराते हैं, वो ट्रैक्टर पर। गाँव में आप कभी जाते होंगे तो आपने देखा होगा कि ट्रैक्टर वगैरह जो आपके मामा जी ट्रैक्टर वगैरह चलाते हैं तो आप भी उस पर बैठ जाते होंगे, ठीक है। तो वो इस तरीके से होता है, ठीक है। इसके बाद में क्या है, a family can be small. जो फैमिली है वो स्मॉल भी हो सकती है और बिग भी, मीन्स बड़ी भी हो सकती है। आ स्मॉल और न्यूक्लियर फैमिली, जो स्मॉल फैमिली होती है उसे हम न्यूक्लियर फैमिली भी बोलते हैं, okay. Family is one where the father and mother live with their children. जो आपकी जो स्मॉल फैमिली होती है, न्यूक्लियर फैमिली होती है, उसमें क्या डिफरेंस होता है, उसमें क्या मतलब किस तरीके की होती है, उसमें आपके कौन-कौन होते हैं, उसमें फादर होते हैं, मदर होते हैं और उसके चिल्ड्रन होते हैं। तो वो क्या होते हैं आपके न्यूक्लियर फैमिली। अच्छा, उसके बाद में बिग फैमिली। बिग फैमिली कैसी होती है, बिग फैमिली उसमें क्या होता है, मैनी मेंबर्स, क्या होते हैं उसमें, many members of the family live together, जो कि इकट्ठे रहते हैं, ठीक है, लिव टुगेदर। तो वो आपकी क्या होती है, आपकी जॉइंट फैमिली रहती है, okay. In the same house, in same house, एक ही घर में रहते हैं। तो कौन कौन रहते हैं, जैसे ग्रैंड पेरेंट्स हो गए, अंकल हो गए, आंट, कजन्स, ये सभी क्या हो, एक्सेट्रा, ये सभी क्या होते हैं आपके जॉइंट फैमिली होते हैं, ठीक है। The important, the important things about a family is that members love one another, they share their happiness, वो शेयर करते हैं एक दूसरे की खुशियों को, ठीक है, and help each other in the time of need. जब भी वक्त जब उनको ज़रूरत पड़ती है तो वो एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं, ठीक है। तो something to know, something to know, tick the correct option. Your maternal grandparents are your mother parents. जो आपके जो मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो कौन होते हैं, आपके मदर के पेरेंट्स होते हैं, आपकी मम्मी के जो मम्मी पापा होते हैं वो, ठीक है।
A nuclear family generally has both, क्या क्या रखती है न्यूक्लियर Family में? पेरेंट्स भी होते हैं और चिल्ड्रन भी होते हैं, ठीक है। तो मीन्स बोथ, ये आपका आंसर है इसका, ठीक है। इसके बाद में क्या है, Vishu grandmother runs a training centre. जो विशु की जो ग्रैंड मदर हैं वो रन करती हैं ट्रेनिंग सेंटर, किसके लिए? पुअर वुमेन के लिए। किसके लिए करती हैं वो? पुअर वुमेन के लिए, ओके। तो क्या है, people should follow correct eating habits for healthy life. जो पीपल हैं उनको फॉलो करना चाहिए करेक्ट ईटिंग हैबिट्स को, किसके लिए? एक हेल्दी लाइफ जीने के लिए, ओके। इसके बाद में क्या है आपका, फिल इन द ब्लैंक्स है आपकी। We live in our home with the member, किसमें आएगा इसमें? मेंबर, ठीक है। तो क्या है कि वी लिव, हम रहते हैं अपने घर में with members of our family. We live in our home with the member of our family. Family members can look alike और डिफरेंट। तो आपके जो Family मेंबर्स हैं वो एक जैसे भी दिख सकते हैं और डिफरेंट भी दिख सकते हैं। समझ में आ गया। विशु लर्नड योगा, इसमें देखो लर्नड आ रहा है, लर्नड मतलब पास्ट की बात है इसमें, ठीक है, पास्ट में जो उसने सीखा था, ठीक है। Vishu learned yoga from his grandfather, उसने अपने ग्रैंडफादर से क्या सीखा? योगा सीखा, ठीक है। विशु लर्नड, इसमें भी लर्नड आ रहा है, मतलब पास्ट की बात चल रही है, पास्ट का सेंटेंस है ये, ठीक है, क्योंकि टी आ रहा है, ठीक है, इसमें लर्न लर्नड लर्न, ठीक है। तो इसमें क्या है, सेकंड फॉर्म आ रही है, ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना L E A R N learn, इसकी सेकंड फॉर्म क्या होती है, L E A R N T learn. तो इसको हम प्रेजेंट में यूज़ करते हैं, इसको हम पास्ट के सेंटेंस में यूज़ करते हैं। तो ये पास्ट का सेंटेंस है लर्न, ठीक है। तो इसमें क्या है, Vishu learn to make rangoli, क्या है, वो सीखता है rangoli from his grandmother. Grandmother से वो रंगोली बनाना सीख जाता है, सीखता है, ठीक, मतलब उसने सीखी, ओके, पास्ट का सेंटेंस है। Family member help each other in time of need. जब इसमें क्या है, जो Family मेंबर्स हैं वो हेल्प करते हैं एक दूसरे की जब भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। मैच द फॉलोइंग, क्या मैचिंग करनी है, विशु ग्रैंड मदर रन, क्या रन करती हैं वो, training centre for poor women, okay. Vishu grandfather, वो क्या करते हैं, योगा सिखाते हैं, टीचेस योगा, ठीक है। तो Vishu grandfather teaches yoga in the park, okay. A family, एक Family क्या होती है, a family is, a family is two और more people who are connected with love और किनशिप, ठीक है। कनेक्टेड किससे होते हैं वो, लव और किनशिप, तो क्या आएगा इसका, ये आ जाएगा, ठीक है। तो क्या है कि a a family is two और more people who are connected by love और किनशिप, क्लियर। मनमीत टीचर्स, मनमीत क्या सिखाते थे, मणिपुरी डांस, तो Manmeet teaches Manipuri dance, clear हो गया। A big joint family, many members Of family live together, of live together. तो ये इनसे कनेक्ट हो गया। तो ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि किससे क्या कनेक्ट होना है, समझ में भी आ गया। तो अच्छा ठीक है, तो आपको अगर ये चैप-, अगर chapter अभी भी समझ में नहीं आया है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिएगा, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और खुद से क्वेश्चंस, अ, बनाने की कोशिश किएगा करो, क्या करो, ठीक है। क्योंकि अगर आपको चैप्टर्स अच्छे से समझ में आ जाता है तो आप क्वेश्चंस ईजीली लिख लेते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल का नाम है Good Nice Channel, ठीक है। तो Good Nice Channel है ये आपका। और प्लीज़ आप इसको लाइक भी कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक नहीं करते हैं तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा। इतनी मेहनत से वीडियोस बनाते हैं, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे कि हम और भी वीडियोस आपके लिए बनाएं।